आज हम देखेंगे सीधे समानुपात से संबंधित कुछ और उदाहरण। एक विधि के अंतर्गत पंद्रह बिस्कुट बनाने के लिए दी गई सामग्री आवश्यक है। यदि मीना को चार सौ बिस्कुट बनाने होंगे तो आवश्यक सामग्री की मात्रा ज्ञात कीजिए। पंद्रह बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री एक सौ पाँच ग्राम मक्खन, नब्बे ग्राम आटा, पचहत्तर ग्राम पीसी हुई चीनी, तीस ग्राम चॉकलेट। यहाँ हमें पंद्रह बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री दी गई है। जिस अनुपात में बिस्कुट की संख्या बढ़ेगी उसी अनुपात यानी प्रपोर्शन में आवश्यक सामग्री की मात्रा भी बढ़ेगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि बिस्कुट की संख्या और सामग्री की मात्रा में सीधा समानुपात यानी Direct Proportion है। चलिए चार सौ बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री ज्ञात करें। बिस्कुट की संख्या और मक्खन की मात्रा में संबंध हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। मान लीजिए चार सौ बिस्कुट बनाने के लिए मक्खन की आवश्यक मात्रा वाई वन है। चूंकि बिस्कुट की संख्या और मक्खन की आवश्यक मात्रा में सीधा समानुपात है, इसलिए पंद्रह बटे एक सौ पाँच बराबर चार सौ बटे वाई वन। इसलिए मक्खन की मात्रा यानी वाई वन बराबर चार सौ गुणा एक सौ पाँच बटे पंद्रह बराबर दो हज़ार आठ सौ ग्राम बराबर दो दशमलव आठ किलोग्राम है। बिस्कुट की संख्या और आटे की मात्रा में संबंध हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। अब मान लीजिए चार सौ बिस्कुट बनाने के लिए आटे की आवश्यक मात्रा वाई टू है। चूंकि बिस्कुट की संख्या और आटे की मात्रा में सीधा समानुपात है, इसलिए पंद्रह बटे नब्बे बराबर चार सौ बटे वाई टू। इसलिए आटे की मात्रा यानी वाई टू बराबर चार सौ गुणा नब्बे बटे पंद्रह बराबर दो हज़ार चार सौ ग्राम या दो दशमलव चार किलोग्राम है। इसी तरह अब आप वीडियो रोककर पीसी हुई चीनी और चॉकलेट की मात्रा ज्ञात कीजिए।
आपको चार सौ बिस्कुट बनाने के लिए पीसी हुई चीनी की मात्रा दो किलोग्राम तथा चॉकलेट की मात्रा शून्य दशमलव आठ किलोग्राम प्राप्त होगी। इस तरह मीना को चार सौ बिस्कुट बनाने के लिए इस प्रकार सामग्री आवश्यक होगी। चलिए अगला उदाहरण देखें। यहाँ दिए हुए मानचित्र में आकाश द्वारा तय की गई दूरी दर्शाई गई है। यदि वह हर रोज तीन सौ साठ कदमों में तीन सौ मीटर दूरी तय करता है तो ज्ञात कीजिए कि यहाँ वह अपने प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान तक पहुँचने के लिए कितने कदम चला होगा। यहाँ तय की गई कुल दूरी है चौदह मीटर धन पैंतालीस मीटर धन अठारह मीटर धन पंद्रह मीटर धन तेरह मीटर बराबर एक सौ पाँच मीटर। दी स्थिति को हम इस प्रकार सारणी में दर्शा सकते हैं, जहां x एक सौ पाँच मीटर दूरी तय करने के लिए आवश्यक कदमों की संख्या निरूपित करता है। हम जानते हैं कि जिस अनुपात से तय की गई दूरी बढ़ेगी, उसी अनुपात में कदमों की संख्या भी बढ़ेगी। इसलिए यहाँ दूरी और कदमों की संख्या में सीधा समानुपात है। इसलिए हम कह सकते हैं कि तीन सौ साठ बटे तीन सौ बराबर x बटे एक सौ पाँच, यानी कि x बराबर तीन सौ साठ बटे तीन सौ गुणा एक सौ पाँच बराबर एक सौ छब्बीस कदम। इसलिए आकाश अपने प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान तक पहुंचने के लिए एक सौ छब्बीस कदम चला होगा। इन उदाहरणों से आपकी सीधे समानुपात की समझ बन गई होगी। आज हमने देखे सीधे समानुपात से संबंधित कुछ और उदाहरण।